भाई देखो, royal Enfield की बाइक्स बहुत ही कम ऐसे लोग होंगे जिनको पसंद नहीं आएंगी। सबको मैक्सिमम जितने लोग हैं सबको ही royal Enfield की बाइक्स पसंद आती है, चाहे वो meteor की बात कर लो, Himalayan, Thunderbird, Hunter 350, Continental Interceptor तो है। आज बात करेंगे हम hunter 350 नई वाली बाइक के बारे में। एक बार को तो मैं धोखे में रह गया था कि बाइक है कौन सी, पास में जाकर पता चला कि hunter 350 है। मेरे को लग रहा था कोई बड़ी महंगी बाइक होगी, लेकिन फिर पास में पता चला कि hunter है। तो गाड़ी का डिजाइन की बात करूँ सबसे पहले तो गाड़ी का डिजाइन बहुत ही बढ़िया बना है, मतलब एकदम मॉडर्न लुक के साथ बाइक आई है, जो कि हमारे यूथ का जो कल्चर है, अभी का जो यूथ सेगमेंट है, उसको टारगेट करके काफी बढ़िया काम किया है Enfield ने। Enfield के बारे में पहले अगर हम बोला जाएगा तो फिर वही जो एक क्लासिक 350 का मॉडल था, वो सभी जो रेट्रो लुक के साथ आता था वही बाइक के दिमाग में आता है। लेकिन आजकल का जो बाइक देखा, जैसे meteor आया था पहले, फिर ये hunter 350 आया, कि hunter है ना, hunter बहुत ज्यादा अट्रैक्ट कर रही है आजकल के यूथ। रोड पे मैं निकल रहा हूँ, मेरे को hunter ऐसा नहीं कि एक भी hunter नहीं दिखा, भाई hunter ही hunter भरे पड़े मेरे यहाँ पे। तो डिजाइन ऐसा खास रखा गया है, इसमें आपको एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। हाँ, जो हेडलैम्प है वो जरूर हेलोजिन में है, जो कि मैं बहुत ज्यादा अप्रिशिएट करता हूँ कि हेलोजिन बाइक रखो, लेकिन वो एलईडी बोल के बेकार में उसका एकदम थ्रो एकदम कम होगा, वो चीज बिल्कुल मत करो। चाहे प्राइस कम हो लेकिन हेलोजिन रखो, बहुत सही लगता है। डिजिटल उसका मीटर वगैरह थोड़ा बहुत मिल जाता है, और बाइक का जो है लुक, जो डीएनए है Enfield का, वो जरूर है, लेकिन एक मॉडर्न तरीके के साथ। इंजन वगैरह काफी ज्यादा स्मूथ, काफी ज्यादा वो रिफाइन पहले से हो चुका है। मतलब पुराने अगर आप क्लासिक के इंजन से कंपेयर करोगे तो क्लासिक का इंजन, लेकिन वही इंजन जो है इसमें लगा हुआ है, वही थोड़ा सा ऊपर नीचे करके इसको स्मूथनेस और रिफाइनमेंट बढ़ाया गया है। इसके वर्जन की बात करूं तो इसमें तीन वर्जन आते हैं आपको, जो कि पहला है आपको रेट्रो फैक्ट्री वर्जन मिलेगा, दूसरा है आपको मेट्रो डेपर वर्जन मिलेगा, तीसरा है मेट्रो रेबल वर्जन। तीन वर्जन आपको देखने को मिलता है। जो रेट्रो वाला वर्जन है उसमें थोड़ा आपको रेट्रो स्टाइल, जो थोड़ा क्लासिक जैसा आपको लुक मिलेगा उसमें, जैसे कि आपको स्पोक व्हील्स मिल जाएंगे पुराने टाइम के जैसे बाइक वाले, वो आपका फील मिलेगा। लेकिन जो मेट्रो है, मेट्रो में आपको प्रॉपर आज के डेट के जो मॉडर्न बाइक्स हैं उस टाइप के आपको फीचर्स इसमें मिलेंगे। मतलब एबीएस वगैरह रहेगा, डुअल डिस्क ब्रेक वगैरह रहेगा, एलॉय व्हील्स रहेंगे, मीटर जो है वो काफी नए तरीके का रहेगा, ये सारी चीजें इसमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट में इसमें वही 350 सीसी वाला इंजन है, मतलब लिखा होता है 349 सीसी का इंजन रहता है इसमें, और वो जो पावर निकलता है लगभग 22 हॉर्स पावर और 20.2 bhp का पावर निकलता है 27 न्यूटन मीटर के टॉर्क के साथ। 114 किलोमीटर पर आवर तक का इसका टॉप स्पीड क्लेम्ड है। 5 स्पीड का ट्रांसमिशन आता है, मतलब गियर बॉक्स 5 स्पीड का, एक नीचे चार ऊपर ये है। तो उसके बाद कर्व वेट की बात करूं, बाइक का जो वेट है तो अगर आप रेट्रो लेते हो, रेट्रो फैक्ट्री, तो उसमें आता है 177 किलोज का, और अगर आप मेट्रो लेते हो जो थोड़ा सा ऊपर उसका टॉप एंड वेरिएंट है, उसमें आपको 181 किलो का जो है उसमें वेट आता है। सीट हाइट की बात करो तो 800 मिलीमीटर का इसका सीट हाइट है, तो आप अपने हिसाब से देख सकते हो कि बाइक आपके हिसाब की है कि नहीं। और इसमें 13 लीटर का आपको फ्यूल टैंक मिल जाता है। गाइस यही थे इसके स्पेक्स वगैरह। ओवरऑल अगर बात करूं तो फिर बाइक मैं जितने लोगों से सुना हूं कि बाइक चलाने में बहुत ज्यादा कंफर्टेबल है, क्योंकि royal Enfield की तरफ से है, इसलिए कंफर्टेबल तो रहेगी ही। मेरे को बढ़िया लगी है hunter 350। कैसी लगी आपको hunter 350 वो भी मेरे कमेंट में बताना, और क्या आपके पास है वो भी मेरे कमेंट में जरूर बताना। वीडियो अच्छा लगे लाइक जरूर कीजिए। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो, तब तक के लिए बाय।